एक और अमेरिका है जो भारतीय कंपनियों पे सैंक्शन पे सैंक्शन लगाता जा रहा है, वहीं दूसरी ओर हमारा दोस्त रूस है जो भारत को मालामाल कर रहा है। सुबह ही आपको बताया था कि भारत से बदला लेने के लिए अमेरिका ने भारत की 19 कंपनियों का दिवाला निकाल दिया, यानी उन्हें हमेशा के लिए प्रतिबंधित कर दी। वहीं रूस ने इसी दिवाली सीजन में भारत पे धन वर्षा कर दी है। इसलिए तो मैं अमेरिका से ज़्यादा रशिया को ही प्रेफर करता हूँ। चलिए आज की ये खुशखबर विस्तार से समझते हैं। देखिए, आप सभी जानते हैं कि जब से यूक्रेन युद्ध शुरू हुआ है तब से भारत और चीन यही रूस के दो सबसे बड़े पार्टनर रहे। हालांकि चीन कभी-कभी दगाबाजी कर जाता है, लेकिन भारत पश्चिमी विरोध के बावजूद रूस के साथ खड़ा रहा, रूस की मदद करता रहा और रूस भी उसी का कर्ज उतार रहा है। दरअसल एक न्यूज निकल कर आई है कि पश्चिमी प्रतिबंधों के बावजूद भारत और रूस का व्यापार लगातार इतना आगे बढ़ रहा है कि अमेरिका दांतों तले उंगलियां चबाने को मजबूर हो चुका है। इसी दिवाली सीजन की बात करें तो रूस ने भारत में अब तक पैंसठ अरब डॉलर का निवेश पूरा कर लिया है। जी हाँ, पिछले साल के मुकाबले रूस का भारत में निवेश काफी बढ़ चुका है। रूस के सबसे बड़े कर्जदाता बैंक यानी सेबर बैंक के डेप्यूटी सीईओ अनातोली पोपोव ने बताया कि फिलहाल भारत के साथ रूस का व्यापार बड़ी तेजी से आगे बढ़ रहा है और डॉलर के भुगतान के बिना भी दोनों पक्षों में यानी भारत रूस में किसी भी रुकावट के बिना सुचारू रूप से लेन देन हो रही है। सेबर बैंक के मुताबिक इस दिवाली तक हमने भारत में पैंसठ अरब डॉलर से भी ज़्यादा पैसे निवेश कर लिए हैं, जो यूक्रेन युद्ध के पहले सिर्फ पाँच बिलियन डॉलर थे। और सबसे बड़ी बात कि इस समय अमेरिका चाहकर भी हमारे इस निवेश को रोक नहीं पा रहा, क्योंकि भले रूस के लिए सारी दुनिया के दरवाजे बंद हो चुके हैं, लेकिन भारत और भारतीय बैंक आज भी बिना किसी रुकावट के हमारे साथ व्यापार कर रही है। क्रूड ऑयल के बाद अब हम ट्रेड में भी भारत के सबसे बड़े पार्टनर बनते जा रहे हैं। पुतिन की तो स्टेटमेंट है कि वो आने वाले कुछ ही वर्षों में भारत के साथ अपना व्यापार 100 बिलियन डॉलर पार ले जाएंगे, वो भी अमरीकी डॉलर की मदद लिए बिना। वैसे भारत भी अमेरिका की गंदी हरकतों से काफी परेशान हो चुका है। फिलहाल अमेरिका भारत को कोई भी चीज वक्त पे नहीं दे रहा। बाइडेन प्रशासन भारत के साथ बहुत गंदी पॉलिटिक्स खेल रही है। इसलिए मुझे तो यही लगता है कि भारत ने इजराइल और रशिया के साथ ही अपने व्यापार को बढ़ावा देना चाहिए। इस पर आपकी क्या राय है, नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। और हाँ, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। जय हिंद।